आज हम बनाएंगे bihar special aahuna mutton. जी हाँ, और ये Aahuna mutton जो है ना वो हांडी में बनाया जाता है, बट आज हम इसको कढ़ाई में बनाएंगे और ये बहुत ही अच्छा बना था। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। तो Aahuna mutton बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छः प्याज लिया है, जिसको कि मैंने ऐसे स्लाइसेस में कट कर लिया है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे तीन हरी मिर्च ली है, जिसको कि मैंने थोड़े से बड़े से टुकड़े में काट लिया है। और यहाँ पर दो चम्मच भरकर घिसा हुआ लहसुन है और यहाँ पे दो चम्मच अदरक है, जिसको कि मैंने घिस लिया है। और एक मैंने यहाँ पे लहसुन का जो पूरा पॉड आता है ना वो लिया है। इसको Aahuna mutton में ऐड करने से इसका टेस्ट अच्छा आता है। इसके साथ ही दो यहाँ पे तेज़पत्ता है और एक सूखी लाल मिर्च है और कुछ खड़े गरम मसाले हैं, जैसे कि दालचीनी, गोलकी, जीरा, इलायची और लौंग, और थोड़ी सी मैंने यहाँ पे जावित्री ली है। तो ये हम Aahuna mutton में कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे तो इससे इसका टेस्ट जो है ना बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ खड़े गरम मसाले जो है वो ले लिए हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो आगे मैंने यहाँ पे कुछ सूखा मसाला लिया है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर है। एक चम्मच मैंने यहाँ पे भर के गोलकी पाउडर लिया है और दो चम्मच मैंने यहाँ पे मीट मसाला लिया है, जो मटन मसाला मार्केट में मिलता है वो लिया है, और नमक है। इसके साथ ही यहाँ पे मैंने 600 ग्राम mutton लिया था, जिसको कि अच्छे से धो के साफ़ कर लिया था। तो Aahuna mutton में ना जितनी भी चीज़ें हमें यहाँ पे एक साथ इसको मैरिनेट कर लेना है। तो जो भी हमने प्याज जो चॉप करके रखा था उसको यहाँ पे डाल देंगे और इसके बाद जो हरी मिर्च है उसको भी मैंने ऐड कर दिया है। लहसुन जो ग्रेट करके रखा था उसको भी ऐड कर दिया है। तो अगर आप यहाँ पे लहसुन, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना चाहें तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, बट ऐसे खड़े ऐड करने से ना, मतलब इसको ग्रेट करके ऐड करने से इसका टेस्ट एकदम परफेक्ट Aahuna mutton जैसा आता है और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद जो खड़े मसाले हैं वो डाल दिया है और जो लहसुन जो है ना मैंने यहाँ पे एक ही डाला है। अगर आपके घर में ज़्यादा लोग हों तो आप इसमें ज़्यादा लहसुन की जो एक गुच्छा होता है ना उसको ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सारे पाउडर मसाले ऐड कर दिए हैं और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो चम्मच सरसों का तेल लिया था, जिसको कि अच्छे से गर्म कर लेना है और उसके बाद इसमें डाल देना है। तो सरसों तेल ही यूज़ करिएगा Aahuna mutton बनाने के लिए, क्योंकि इसका टेस्ट इसी में ज़्यादा अच्छा आता है। अच्छा, इसके बाद हमें इसको हाथों से अच्छे से मसल मसल के मिक्स कर लेना है। तो मेन जो Aahuna mutton का प्रोसेस होता है ना वो मैरिनेशन का ही होता है। आप जितना अच्छे से इसको मैरिनेट करोगे उतना अच्छा ये बनेगा। तो मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर यूज़ नहीं किया है, क्योंकि जैसा कि जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर होंगे उन्हें पता होगा कि मैं अपने वीडियो में लाल मिर्ची यूज़ बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, क्योंकि हमारे घर में इसका यूज़ बिल्कुल भी नहीं होता है। तो अगर आप आ, खाते हैं और बहुत मोस्टली लोगों के घरों में जो है ला, लाल मिर्ची जो है वो यूज़ किया जाता है, तो आप यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं।
तो बस इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो Aahuna mutton में ना इसको ऐसे मिक्स करके इसके बाद इसको हांडी में भर कर और हांडी को सील कर कर लो फ्लेम पे इसको कुक किया जाता है। तो आज हम इसको सेम रेसिपी से ही बनाएंगे, बट हम इसको हांडी में ना पका के कढ़ाई में पका लेंगे। तो बस इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया, मैरिनेट कर लिया है। तो इसको हम ऐसे ही मैरिनेट करके आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई रख दिया है गैस पे गर्म होने के लिए। और इसके बाद इसमें मैंने चार चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि Aahuna mutton बनाने के लिए आप सरसों तेल का ही यूज़ करिए। और तेल जब एकदम अच्छे से गर्म हो जाए ना, जब ऐसे धुआं एकदम धुआं निकल जाना चाहिए सरसों तेल का, तभी जो है आ, हमारा जो मटन का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। अगर आप ये अच्छे से गर्म नहीं होगा ना तो फिर सरसों तेल का एक कच्चा कच्चा सा फ्लेवर जो है हमारे मटन में आने लगेगा, जो कि टेस्ट को पूरी तरह से ख़राब कर देगा। तो जब तेल अच्छा से एकदम गर्म हो जाएगा ना, तभी हमें इसमें कुछ भी ऐड करना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे तेल में एकदम धुआं आने लगा है और हमारा तेल जो है एकदम अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसके बाद मैंने यहाँ पे दो तेज़पत्ता और जो सूखी लाल मिर्च रखी थी उसको यहाँ पे डाल देंगे। तो उसको बस आ, हल्का सा क्रैकल कर लेंगे, मतलब अच्छा सा ब्राउन कलर आ जाए जब तक तेज़पत्ते का और हरी मिर्च का, तब तक हमें इसको क्रैकल कर लेना है। बस उसके बाद हमने जो मैरिनेट करके मटन रखा था बस उसको डाल देना है, एकदम सेम टू सेम जैसा हमने मैरिनेट किया है वैसे ही, इसमें और कुछ भी एक्स्ट्रा हमें ऐड नहीं करना है। तो बस उसको हम ऐसे ही डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे इसको डाल दिया है और बस हमें एक बार इसको अच्छे से चला लेना है, मिक्स कर लेना है ऑयल के साथ, जिससे कि ये जले ना और मतलब अच्छे से ये मिक्स हो जाए ऑयल के साथ, तब ये पकना जो है वो शुरू हो जाएगा। तो हम इसको अच्छे से एक बार तेल के साथ मिला लेते हैं। तो दोस्तों ये Aahuna mutton का जो टेस्ट होता है ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अगर आपने पहले इसको ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही आसान भी है इसको बनाना। तो जिन लोगों को उतना मटन बनाने का एक्सपीरियंस नहीं है तो वो इस आसान सी रेसिपी से भी बना सकते हैं, बहुत ही ईजी है। बट हाँ, ये कुक होने में थोड़ा सा टाइम लेता है क्योंकि हम इसको कढ़ाई में ही कुक करने वाले हैं। तो बस इसको चलाने के बाद इसको ढक के छोड़ देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। और दस से पंद्रह मिनट के बाद इसका ये देखिए रंग देखिए और इसका टेक्सचर देखिए कितना अच्छा हो गया है। हमने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया था, बस इसको दस मिनट के लिए ढक के एकदम छोड़ देना है। तो अब हम इसको थोड़ा सा एक बार चला लेंगे। तो बीच बीच में आपको इसको चलाते रहना है और ढक ढक के इसको पकाना है। तो बस हमारा जो भी काम था ना वो मैरिनेशन का था, जो कि हमने पहले ही कर लिया है और अब बस हमें इसको कुक कर लेना है। तो ये Aahuna mutton का टेस्ट जो है ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। तो ये देखिए ये ऑयल भी छोड़ना स्टार्ट हो गया है और ऑलमोस्ट एटी परसेंट जो है हमारा मटन जो है वो एकदम अच्छे से कुक हो चुका है। तो दस दस मिनट में मैं इसको निकाल निकाल के चला दे रही थी ताकि ये नीचे चिपके ना।
तो उसको हम ऐसे ही 10-10 मिनट में चलाते रहेंगे और ढक ढक के हमें इसको पकाना है। तो बस आप जितना देर इसको ढक के पकाएंगे उतना ही अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा और उतना ही अच्छे से ये कुक होगा। तो उसके बाद ना आप चाहें तो उसको ऐसे ही ढक ढक के कुक कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे थोड़ा सा ग्रेवी के लिए गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक कप के करीब गर्म पानी ऐड किया था। तो आप मटन में ना हमेशा गर्म पानी ही ऐड करिए, कभी ठंडी पानी मत ऐड करिए, क्योंकि गर्म पानी ऐड करने से ये आसानी से कुक हो जाता है। और अगर आप ठंडे पानी ऐड कर देंगे तो उसका जो पीसेस होता है ना वो टाइट हो जाते हैं और फिर वो चीवी टाइप के हो जाते हैं खाने पे। तो बस मैंने पानी डाल के इसको पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही ढक के छोड़ दिया था। और पंद्रह मिनट बाद ये देखिए हमारा एकदम Aahuna mutton जो है एकदम बन के तैयार हो गया। और देखिए कितना लाजवाब बना है, देखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। आप चाहें तो इसको और भी ड्राई कर सकते हैं, बट मैंने इसको थोड़ा सा ग्रेवी रखा है क्योंकि इसका जो ग्रेवी जो होता है ना वो ही बहुत टेस्टी लगता है खाने में। और पीसेस भी एकदम आराम से कुक हो गए हैं। तो यहाँ पे हम फ्लेम को बंद कर देंगे। और एक बार मैं आपको ऐसे दिखाती हूँ चला के, और ये देखिए एकदम परफेक्टली जो है वो हमारा मटन जो है वो कुक हो गया है। और इसका टेस्ट तो मैं आपको क्या ही बताऊँ, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। ये देखिए मैंने आपको एक पीसेस जो है वो कट करके भी दिखाया, तो ये एकदम आराम से जो है पक पक चुका है हमारा मटन। और ये लहसुन की जो कलियां है ना इसको ज़रूर ऐड करिएगा, ये Aahuna mutton का शान होता है और इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है। तो ऊपर से थोड़ी सी धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। तो आप इस मटन को घी राइस के साथ खाइएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ भी खा सकते हैं, पराठे के साथ भी खा सकते हैं, बट चावल के साथ ये Aahuna mutton का टेस्ट जो है बहुत अच्छा लगता है। तो I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड शेयर करिए, नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते रहेंगे नई रेसिपी वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मेरे चैनल को देखते रहिए। Thanks for watching.